हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। UP POLICE 52,699 पद ओवरऑल मिला के जो भर्ती आएगी वो आएगी 58,737 पदों पे। लेकिन इसमें अगर हम लोग बात करें सिविल के और पीएससी के, तो सिविल और पीएससी दोनों को मिला के लगभग जो वैकेंसी बनेगी वो 52,699 पदों पे बनेगी। ये उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती के इतिहास की सबसे बड़ी भर्ती होगी। सबसे बड़ी भर्ती 52,699 पदों पे होगी उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती के इतिहास की। दूसरी चीज़ दोस्त, आज जो पेपर की अपडेट है, हालांकि ये आज नहीं कल की अपडेट है, लेकिन वीडियो मैं आज अपलोड कर रहा हूँ इस पे, इस टॉपिक पे, क्योंकि मैंने सारी जो न्यूज़ है वो कलेक्ट की है एक साथ और सभी को मैं एक साथ लेकर आया हूँ कंबाइन करके। 52,699 सिपाहियों की भर्ती के लिए कार्यदायी संस्थाओं से मांगे आवेदन, यानी जो कंपनी इसमें इंटरेस्टेड हैं उनसे आवेदन मांगे हैं। अब वो आवेदन करेंगी नहीं करेंगी तो देखिए इस पे जो सस्पेंस है वो लगातार बना रहता है, क्योंकि ये हमारे और आपके हाथ की बात नहीं होती, ना ही ये भर्ती बोर्ड के और सरकार के हाथ की बात होती है। ये कंपनी के ऊपर बात जो है वो जाती है। जैसे कि अब से पहले टीसीएस सभी एग्ज़ाम को कराने का जिम्मा लेती थी उत्तर प्रदेश में, तो देखिए टीसीएस अपने आप में बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है, जो कि वर्तमान में भी जो आपके UP triple S C video वगैरह और इससे पहले भी जो एग्ज़ाम्स हैं उन्हें कवर कराती रही है। तो वर्तमान में भी टीसीएस सबसे सक्रिय और सबसे अच्छी कंपनी जो है वो मानी जाती है। अगर टीसीएस इस एग्ज़ाम का जिम्मा ले लेती है तो ये मान के चलिएगा आपके लिए बहुत बड़ी बात हो जाएगी, क्योंकि नकल से जो भर्ती है वो बच जाएगी। तीन साल से इस कंपनी के जो चयन की प्रक्रिया लगातार चल रही है, क्योंकि ये भर्ती अब से नहीं आ रही है, साल 2021 में इसकी घोषणा है और साल 2021 से आते आते साल 2023 हो गया और साल 2024 ना हो जाए तो है। साल 2021 से साल 2023 ये कम से कम समय बता रहा हूँ मैं, वरना सिलसिला तो बहुत पहले से चला हुआ है इस भर्ती का। तो क्या कहता है आज का जो न्यूज़पेपर है वो देखिए जरा। ये कह रहा है UP POLICE भर्ती एवं पदोन्नति बोर्ड ने आरक्षी नागरिक police, जिसमें पीएससी, विशेष सुरक्षा बल, फायरमैन और नवगठित महिला वाहिनियों में महिला आरक्षी के समकक्ष पदों पर भर्ती की एजेंसी की चयन की कवायद शुरू की गई है। बोर्ड ने बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे आरक्षी के पदों पर सीधी भर्ती की परीक्षा और अन्य कार्यों के लिए कार्यदायी संस्थाओं से आशय पत्र आमंत्रित किया है। 25 अगस्त इसकी जो डेट है वो रखी गई है। एक बड़ी बात तो ये है कि पहले जब ये कार्यदायी संस्था के लिए आवेदन की प्रक्रिया आमंत्रित करते थे तो उसमें एक माह से ज़्यादा का समय देते थे, लेकिन अब की बार सत्रह तारीख में न्यूज आई है और पच्चीस तारीख लास्ट डेट रखी गई है। तो इससे भी आप लोग लगा सकते हैं कि अब की बार ज़्यादा समय ये लोग नहीं ले रहे हैं, तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं ये कुछ अब करने के मूड में है। ठीक है, पच्चीस अगस्त तक कार्यदायी संस्थाओं को बोर्ड में आशय पत्र जमा करना होगा। सबसे बेहतर प्रस्ताव देने वाली संस्था को सीधी भर्ती कराने का जो कार्य है वो सौंपा जाएगा, जो सबसे बेहतर प्रस्ताव रखेगी। सूत्रों के मुताबिक कार्यदायी संस्था के चयन के बाद अक्टूबर में अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित करने की तैयारी। तो वही बात जो मैंने बोला था कि कहीं जाके अक्टूबर नवंबर इसके लिए कोई महीना होगा, तो बिल्कुल वो बात सही साबित हो रही है जो बात हम लोग बोल रहे हैं अपनी सोच समझ के हिसाब से। ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित करने की तैयारी, इसमें बीस से पच्चीस लाख अभ्यर्थी जो आवेदन कर सकते हैं। और आप लोगों को पता है विगत तीन वर्षों से पुलिस में करीब छत्तीस हज़ार आरक्षियों की भर्ती की कवायद हो रही थी, लेकिन कार्यदायी संस्था के रुचि न लेने से अड़चन आती रही। बीते नवंबर में भी कवायद शुरू हुई थी, लेकिन टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज यानी टीसीएस ने ही रुचि दिखाई थी, जिससे निविदा निरस्त करनी पड़ गई थी। तो वो मैं बात कह रहा था कि टीसीएस एक अच्छी कंपनी है, बस अब तो एक बात है कि टीसीएस का साथ देने के लिए झूठ मूठ के लिए भी कोई एक कंपनी खड़ी हो जाए ना, तो ये जिम्मा टीसीएस ले उड़ेगी फिर, है ना। लेकिन एक कंपनी से ज़्यादा कंपनी शामिल होंगी तब बात बनेगी। कंपनी जब ज़्यादा होंगी तो उन्हीं में से चुना जाएगा, फिर एक से ज़्यादा होनी चाहिए। अगर एक अकेली ही टीसीएस रह जाती है अब की बार, तो फिर ये आवेदन की प्रक्रिया निरस्त करनी पड़ जाएगी। जो कंपनी इसमें आवेदन करेगी टीसीएस, फिर उसका जो आवेदन है वो निरस्त करना पड़ जाएगा। तो भाई इससे तो आप लोग देखिए यही उम्मीद लगाइए कि सब कुछ शुभ शुभ हो। अब शुभ शुभ तब होगा भाई कि जब ये कार्यदायी संस्था जो है ज़्यादा मात्रा में आएंगी। ठीक है, एक तो न्यूज़ आप लोग के लिए ये थी। दूसरा मैंने आपको तीन पेपर की न्यूज़ दिखानी है। दूसरे पेपर की न्यूज़ ये कह रही है, ज़रा यहाँ आप लोग स्क्रीन पे देखिए, UP POLICE में बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पदों पर जल्द होगी सिपाही की भर्ती। दूसरी न्यूज़ आपके लिए ये है, भर्ती बोर्ड ने इच्छुक कार्यदायी संस्थाओं से मांगे आवेदन, है ना। बस घुमा फिरा के मतलब ये बात जो है वो बोली गई है। जरा आप लोग देखिए, UP POLICE में बावन छः सौ निन्यानवे पदों पर सिपाही भर्ती होगी। पुलिस भर्ती एवं पनौती बोर्ड ने आरक्षी नागरिक पुलिस, ठीक है ना, आरक्षी नागरिक पुलिस व समकक्ष पदों पर भर्ती के लिए इच्छुक कार्यदायी संस्था से 25 अगस्त तक आवेदन मांगे हैं। बोर्ड का अनुमान है कि 20 से 25 लाख लोग इसमें आवेदन कर पाएंगे। भर्ती बोर्ड के अधिकारियों के मुताबिक पुरुष व महिलाओं के लिए आरक्षी नागरिक पुलिस, आरक्षी पीएससी, आरक्षी पीएससी, विशेष सुरक्षा बल, नवगठित वाहिनी में भर्ती की प्रक्रिया शुरू की गई है। ऑफलाइन व ऑनलाइन लिखित परीक्षा, है ना, वैसे ऑफलाइन ही होगी, जैसे टेंडर की प्रक्रिया में मेंशन किया गया उस हिसाब से यदि देखें तो, ठीक है। और इसके हिसाब से शारीरिक मानक परीक्षा, शारीरिक दक्षता परीक्षा व अंतिम चयन सूची तैयार किए जाने के लिए ख्याति प्राप्त कार्यदायी संस्थाओं के चयन के लिए आवेदन मांगे गए हैं। पूर्व में ये जो वैकेंसी थी पैंतीस सात सौ सत्तावन पदों पे थी, है ना, तब कार्यदायी संस्था का चयन नहीं हो सका। बाद में सिपाही भर्ती में पद बढ़ाने जो है इसमें पड़ गए। तो लगातार एक चीज़ तो इसमें देखने के लिए मिली है कि पदों का इंक्रीमेंट तो खूब अच्छे से देखने को मिला है, बस क्या चीज़ नहीं बढ़ी, बस कार्यदायी संस्था का जो चयन है वो नहीं बढ़ा, आगे बात आगे जो है वो नहीं बढ़ पाई है, ठीक है। तो दूसरी न्यूज़ ये थी। तीसरी और देख लीजिए, मैं तीन अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आया था। देखिए तीसरी जो अपडेट है उसे एक सेकंड रुकिए, मैं ज़रा लगाता हूँ स्क्रीन पे। देखो तीसरी जो अपडेट थी वो ये थी, ये तीसरी थी, तीन साल से शुरू हो रही कवायद, कोई संस्था नहीं ले रही रुचि, यानी कोई संस्था ही इसमें इंटरेस्टेड नहीं है, है ना। टीसीएस अकेली रुचि दिखाती है तो उसके कंपटीशन में कोई आता ही नहीं है। अगर एक बार भी टीसीएस के कंपटीशन में कोई और कंपनी आ जाए तो फिर चयन हो जाएगा इसका, है ना। तो यहाँ तीन साल से लगातार इसकी जो चर्चा है वो हो रही है, और ऐसे में जो अभ्यर्थी ओवरेज हो गए ना, उन्हें ग्रेस देने का भी सरकार का कोई मन नहीं है। वैसे सरकार की बात गलत है, लगभग लगभग तीन साल के पीरियड का, तीन साल से ज़्यादा का जो ग्रेस है वो छात्रों को दिया जाए, जो कि इनका वाजिब हक है। क्योंकि देखिए किसी से कोई खैरात में कोई चीज़ नहीं मांगता, तो यहाँ भी बच्चे खैरात में कोई चीज़ नहीं मांग रहे हैं। अदर स्टेट में ऐसा हुआ है जब सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट इस काम को कर चुकी हैं। एमपी पुलिस ले लो, एमपी पुलिस ने, है ना, आप लोग राजस्थान पुलिस ले लो, एमटीएस के पद ले लो, एसएससी जीडी ले लो, ढेर सारी वैकेंसी मैं गिनवा दूँ आप लोगों को, जिसमें आप लोगों को तीन या तीन साल से अधिक की छूट मिली है। तो फिर उत्तर प्रदेश पुलिस में क्यों नहीं मिल सकती भाई? उत्तर प्रदेश पुलिस की भर्ती भी तो लगभग पाँच साल बाद आ रही है। तो क्या उत्तर प्रदेश सरकार को ये चीज़ दिखाई नहीं देती? अगर दिखाई नहीं दे रही है भैया उत्तर प्रदेश सरकार को, तो भाई चुनाव भी आ रहा है, है ना। ये चीज़ का भी इंतज़ार आप लोग करें, क्योंकि बच्चा भाई परेशान है और बच्चे की जब तक समस्या का हल नहीं हो जाएगा तब तक बात बनेगी नहीं। आप लोग चाह रहे हैं कि भाई हम अपने स्तर से चुनाव जीत जाएंगे या फिर चुनाव में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो देखिए चुनाव पे फ़र्क तो पड़ता है इन चीज़ों का। जो बच्चा इसमें ओवरेज की वजह से बाहर हो जाएगा वो काहे आप लोगों को वोट देगा भाई? तो देखिए मैं, मैं कहना चाह रहा हूँ कि भाई चुनाव की ओर भी ध्यान में दिया रखा जाए, चुनाव को ख़राब ना किया जाए। तो सरकार को इन चीज़ों का मतलब अगर फ़ायदा लेना है तो जितना ज़्यादा आवेदन, जितने ज़्यादा लोगों को खुश कर पाएंगे उतना ही अच्छा होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है, अपडेट आप लोगों तक पहुंच गई है, तीनों प्रकार की अपडेट मैंने आप लोगों को दिखा दी है। UP POLICE भर्ती से जुड़ी हुई अक्टूबर का कहीं कोई महीना हो सकता है, अगर 25 तारीख में आवेदन करने के बाद सब कुछ शुभ शुभ होता है तो, वरना अगर अभी भी कंपनी का चयन नहीं हो पाता है तो फिर भर्ती और लेट होती चली जाएगी। अब कितना लेट होगी देखिए कह नहीं सकते, क्योंकि ये कंडीशंस के ऊपर डिपेंड करता है, कंडीशंस अप्लाई here, है ना। तो सारा कुछ जो भी माहौल क्रिएट होता है वो कंपटीशन मतलब कंडीशन के हिसाब से क्रिएट होता है भाई।
ठीक है भैया, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा अपने अपने दोस्तों के पास में। अगर कोई आप लोगों का क्वेश्चन अभी भी रह जाता है तो बिल्कुल आप लोग कमेंट करके बेझिझक पूछ सकते हैं। ये भाई आप लोगों का हर हर समय हरदम आप लोगों के लिए तत्पर रहता है और आप लोगों के नाम से ही हमारा नाम है। PUBLIC CARRIER नाम इसीलिए रखा है क्योंकि आप लोगों का नाम उसमें जुड़ा हुआ है। ठीक है भैया, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास में शेयर कर दिया करिए और थोड़ा सा सपोर्ट भी कर दिया करिए। जय हिंद, वंदे मातरम।